नमस्कार। MPPSC state forest service में अपनी जो फोर्थ यूनिट है Forestry के सिलेबस में, फोर्थ यूनिट में बेसिकली ऐसे तीन सब्जेक्ट हैं जिन्हें हम लोग डिस्कस करते हैं। पहला सब्जेक्ट है Forest management, या बोल सकते हैं कि वन प्रबंधन। अगर इस सब्जेक्ट को देखा जाए तो पिछले तीन पेपरों में 20, 21 और 22 तीनों पेपरों में कुल मिला के एक क्वेश्चन आया है। कुछ और भी क्वेश्चन हैं लेकिन उन्हें यहाँ डिस्कशन का अपना दायरा बचता नहीं है। जैसे ग्रोविंग स्टॉक पे कोई क्वेश्चन आया, नॉर्मल फॉरेस्ट पे कोई क्वेश्चन आया, रेगुलर इरेगुलर फॉरेस्ट पे कोई क्वेश्चन आया। इन्हें हम लोग ऑलरेडी अपनी जो यूनिट वन थी सिल्वीकल्चर वाली यूनिट, उसमें पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। तो यहाँ डिस्कशन को कुछ बचा ही नहीं है। तो यहाँ अगर ऐसी चीज़ें जो पहले कभी नहीं पढ़ी सुनी नहीं है, उनके लिए अगर देखा जाए यहाँ तो कुल मिला के 2020 में एक क्वेश्चन आया था। क्वेश्चन एक्चुअल में कोर अगर बोला जाए तो ये वन प्रबंधन या Forest management से भी नहीं था। एक सब्जेक्ट और है अपने Forestry में, सिल्वीकल्चर सिस्टम, जिसमें खेतीबाड़ी करने के तरीके होते हैं। ये क्वेश्चन एक्चुअल में वहाँ से निकला था, लेकिन क्योंकि मिलता जुलता सा है तो इसलिए यहाँ पर जैसे वन प्रबंधन शब्द लिखा था तो इसलिए लिख दिया चलो यहाँ डाल लो। तो घुमा फिरा के एक ऐसा क्वेश्चन है जो यहाँ से कुछ निकलता है। 21 और 22 में कोई क्वेश्चन नहीं निकला। आप ज़बरदस्ती सब्जेक्ट से कोई क्वेश्चन जोड़ना चाहो तो आप बोल सकते हो कि अच्छा Indian Institute of Forest Management कहाँ है। अब ऐसे जोड़ के आप चार पांच निकाल भी लोगे तो इन्हें हम लोग पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। तो कुल मिला के ये जो अपना Forest management फोर्थ यूनिट का सब्जेक्ट है, इसमें ऐसा नहीं है कि कोई क्वेश्चन नहीं आया तो हमें पढ़ना ही नहीं है। पढ़ना तबीयत से है, क्योंकि तीन बार तीन बार के एग्जाम में कुछ नहीं आया है तो आपके लिए इसमें अच्छे से ऑप्शन है, इससे क्वेश्चन निकल आएंगे। इससे और इसी से जुड़ा हुआ वर्किंग प्लान है एक, उससे क्वेश्चन निकलने की पूरी पूरी संभावना है। तो पढ़ना सही से है। बस मुद्दा ये है कि जब तक हम लोग यहाँ पहुँचे इस यूनिट तक, उससे पहले ही हम लोग इस सब्जेक्ट से जुड़े हुए बहुत सारे एस्पेक्ट थे जिन्हें पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। ग्रोविंग स्टॉक वाला, नॉर्मल फॉरेस्ट वाला, even aged uneven aged forest वाला मुद्दा था, फॉरेस्ट स्टैंड क्या है वो सारी चीज़ है, रिमोट सेंसिंग में फॉरेस्ट कवर मॉनिटरिंग है, वो सारी मुद्दे हम लोग पहले ही डिस्कस कर चुके हैं यहाँ।
फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में जो ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर होती है, जैसे सबसे नीचे फॉरेस्ट गार्ड है, फिर फॉरेस्ट डेपुटी रेंजर बोल देते हैं या वन दरोगा बोलते हैं, उसके ऊपर रेंजर है, फिर एसीएफ, डीएफओ और डीएफओ के ऊपर की पोस्ट है। ये जो स्ट्रक्चर है इसे भी हम लोग लगभग अभी तक कई बार डिस्कस कर चुके हैं, वही चीज़ें मुद्दा यहाँ आएंगे। तो एक तरीके से बोला जाए कि इस टॉपिक की कुछ बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपको पहले से हो चुकी है, बकाया के मुद्दे हम लोग ग्रेजुअली प्रॉपर तरीके से डिस्कस करेंगे। इसी यूनिट में दूसरा सब्जेक्ट है फॉरेस्ट प्रोटेक्शन, वन संरक्षण। इसमें बहुत सारी एजेंसी हैं जो वनों को बर्बाद कर रही हैं, उन सबको अच्छे से पढ़ना होता है, क्योंकि जो भी फोर्थ यूनिट के क्वेश्चन है बाय लार्ज सबके सब फॉरेस्ट प्रोटेक्शन से ही है। इसी यूनिट में सिलेबस में बहुत डिटेल में तो नहीं है, बट एक बीच में टर्म था वाइल्ड लाइफ का, वाइल्ड लाइफ सेंसस, ऐसा कुछ टर्म था उसमें। उसी को ध्यान में रखते हुए एक पूरा का पूरा नया सब्जेक्ट वाइल्ड लाइफ बायोलॉजी उसे आपके नोट्स में डाल दिया है, क्योंकि इसमें कुछ तो ऐसी एरिया है जैसे नेशनल पार्क है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कंजर्वेशन के मेथड, एक्स सिटू इन सिटू, चाहे आप यहाँ पढ़ लो या एनवायरनमेंट में पढ़ लो। National park, wild life sanctuary जो रट्टा मारना होता है वो आप यहाँ डिस्कस कर लो, यहाँ या कहीं और कर लो, वो तो कॉमन चीज़ें रहेंगी। यहाँ मेन मुद्दा है वन्य जीवों का प्रबंधन। जब आप प्रबंधन करेंगे उनका तो आपको कुछ आधारभूत डाटा की ज़रूरत होती है। जैसे आप जनगणना करेंगे कि नेशनल पार्क में कितने टाइगर हैं, तो एक प्रबंधन कैसे होता है उस सिस्टम को समझेंगे। दूसरा, प्रबंधन करोगे तो किसी में टाइगर की पॉपुलेशन कितनी है, हिरण की कितनी है, कोई एलिफेंट है उसकी पॉपुलेशन कितनी, सभी की जनसंख्या पता होनी चाहिए, तभी आप प्रॉपर तरीके से मैनेज कर पाएंगे। अब उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, डाटा कलेक्शन यानी कि सेंसस, जनगणना, तो आपको वहाँ डाटा कैलकुलेशन वाला काम करना पड़ेगा। तो एक इसी में टॉपिक आएगा सेंसस, वाइल्ड लाइफ सेंसस, उसे डिस्कस करेंगे। अब किसी नेशनल पार्क में टाइगर की जनसंख्या ज़्यादा हो गई तो आप क्या करोगे, वहाँ वहाँ से उठा के कहीं और लेके आओगे। तो एनिमल ट्रांसलोकेशन। सेकंड, मान लो वहाँ टाइगर था, किसी इंसान पर अटैक कर दिया, ऐसे ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट, मानव पशु संघर्ष, तो ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट है उस वाले मुद्दे को डिस्कस कर लेंगे। वाइल्ड लाइफ पूचिंग, वन्य जीव जो हैं उनकी अवैध शिकार वगैरह किया जाता है, तो वाइल्ड लाइफ पूचिंग वाला मुद्दा है। ये आपके सिलेबस के नहीं है, इन पे क्वेश्चन भी ऑलमोस्ट कम ही आए हैं। वाइल्ड लाइफ पूचिंग है, वाइल्ड ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट है, सेंसस है।
वन्य जीवों से संबंधित जो बीमारियां वगैरह हैं, बेसिक जो करंट अफेयर की इशू है, इनका बेसिक अपना आधार है इंटरव्यू। जब आप इंटरव्यू में जाएंगे तब क्या बताओगे, इंटरव्यू के लिए अलग से कहाँ से पढ़ने जाओगे, तो ये पहले से ही फाउंडेशन चलता जाए। तो कुल मिला के आपको एक बेसिक आइडिया है कि हम लोग यूनिट फोर में क्या डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं अपना Forest management. ये देख ही चुके हैं। मुद्दा आता है वन प्रबंधन है क्या, आप समझते क्या हो? आपको लगेगा वनों का हमें प्रबंधन करना है, मतलब जैसे आपके घर में कोई एक बिजनेस है और आप उसको मैनेज करना चाहते हो, बिल्कुल सेम चीज़ है, बस आपका उद्देश्य वहाँ थोड़ी चीज़ों में फ़र्क होगा। आपका बिजनेस मान लो किराना स्टोर है, वहाँ आपके बिजनेस का बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या है, वहाँ से प्रॉफिट कमाना। तो आप चीज़ों को इस हिसाब से मैनेज करोगे जिससे आपको लास्ट में महीने के एंड में कुछ प्रॉफिट रेवेन्यू जनरेट हो जाए। यही अगर कोई धार्मिक संस्था है और वो मान लो कोई धर्म काम, सामाजिक भलाई का काम कर रहा है, वहाँ पर भी प्रबंधन की ज़रूरत है, लेकिन वहाँ प्रॉफिट मोटिव नहीं होगा। तो दोनों के मैनेजमेंट दोनों ही जगह करना, लेकिन उनके ऑब्जेक्टिव अलग-अलग होंगे। वनों के हिसाब से देखें तो वन प्रबंधन स्टार्ट कहाँ से हुआ? यूरोप से, क्योंकि पूरा Forest management का जो आधारभूत काम है वो तो वहीं हुआ। अब उनकी समस्या क्या है, जैसे जर्मनी है, हिटलर का चाबुक चल रहा है, भाई साहब हमें जितनी ज़मीन चाहिए ले लो, लेकिन मुझे जहाज़ बनाने के लिए हर साल बीस ट्रक टिम्बर चाहिए। अब जर्मन Forestry वाले बीस ट्रक टिम्बर अगर उसे देना है उसको, हिटलर को, तो कैसे लेके आएंगे? क्योंकि उसने ये बोल रखा है कि अगर बीस की जगह साढ़े उन्नीस भी हुए तो चार जो मैनेज कर रहे होंगे उन्हें शूट आउट किया जाएगा, तोप के आगे गोला लगा के उड़ा दिया जाएगा। जस्ट एक एग्जाम्पल के लिए। तो उन्हें, और ऊपर से उसने एक और बोल दिया कि भाई इसका मतलब ये नहीं कि तुम जंगल से कुछ भी काट के ले आओ, जंगल को इस टाइप से मैनेज करना है तुम्हें जिससे उनसे जो उत्पादन है वो लगातार बना रहे, सस्टेनेबल तरीके से। तो यूरोप में वनों को मैनेज करने का जो बेसिक उद्देश्य था, पहला उद्देश्य था उससे जंगल के एरिया से संसाधन निकालना। संसाधन में वन्य जीव नहीं है, उन्हें हटा दिया। मेन मुद्दा रहा पेड़ पौधे जो हैं उनसे संसाधन निकालना।
अब संसाधन अलग अलग हो सकते हैं, हम लोग ध्यान दे रहे हैं केवल टिम्बर पे, क्योंकि मेन वही पर्पज था यहाँ। तो इन लोगों ने Forest management करने का ऑब्जेक्टिव क्या था इनका, कि एक यूनिट एरिया से सस्टेनेबल तरीके से, मतलब वहाँ की मिट्टी की उत्पादक क्षमता ना गिरे, जंगल बर्बाद ना हो और इतना पेड़ का उत्पादन हो कि एक फिक्स अमाउंट में टिम्बर तुम्हें हर साल मिलता रहे, उसे बोलेंगे वन प्रबंधन। अब उसके लिए तुम्हें करना क्या पड़ेगा, जंगल से कितनी लकड़ी काटनी है, ऑब्जेक्टिव तो वही है, जंगल से कितनी लकड़ी काटनी है उसके लिए तुम्हें क्या करना पड़ेगा, पहले मिट्टी की उत्पादक क्षमता देखनी पड़ेगी। जंगल के अलग अलग एरिया में अलग अलग टाइप की है मिट्टी, उत्पादक क्षमता अलग अलग है, माथापच्ची बढ़ेगी। स्पीसीज अलग अलग होंगी, यूरोप में जनरली कॉनिफर्स है तो स्पीसीज वाली दिक्कतें नहीं है, अपनी यहाँ है। स्पीसीज अलग अलग होगी, मिट्टी की उत्पादक क्षमता अलग होगी, कहीं घाटियाँ हैं कहीं पहाड़ियाँ, वो वेरिएशन है। इसके अलावा इन सब के बाद भी हमें इस हिसाब से कोई फॉर्मूला कैलकुलेशन बनानी है कि हर साल उस मान लो पचास हेक्टर का एरिया है या पचास बीघा ज़मीन है, उससे कितना टिम्बर निकाले कि टिम्बर एक फिक्स अमाउंट में बराबर निकलता रहे और वो एरिया बर्बाद ना हो, यानी कि सस्टेनेबल तरीके से निकलता रहे। ये अपना यहाँ पूरा कुल मिला के बेसिक उद्देश्य है। अब इसके लिए आप करोगे क्या, आपको जंगल के बारे में कुछ जानकारी निकालनी पड़ेगी, जैसे उसकी उत्पादक क्षमता के बारे में। अब उसे करोगे तो जंगल को क्या करोगे, छोटे-छोटे स्टैंड के रूप में बांटोगे, तो स्टैंड डिस्ट्रीब्यूशन स्टैंड वगैरह को समझोगे। वहाँ पर जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है उसका एडमिनिस्ट्रेशन है, उसकी प्रशासनिक व्यवस्था को देखोगे। वहाँ ये देखोगे कि इस एरिया में ग्रोविंग स्टॉक कितना, उसमें कितना है, उसमें कितना है, ग्रोविंग स्टॉक देखोगे। तो कुल मिला के यहाँ कुछ टर्मिनोलॉजी आएगी, जैसे रोटेशन क्या होता है। रोटेशन का मतलब है आज पेड़ लगाए और दस साल बाद वो कट जाएगा। कट जाएगा मतलब वो क्या है, आज जीरो पे था, पौधे लगा दिए और दस साल बाद काट दिया आपने और फिर वो जीरो पे आ गया, मतलब क्या है, जीरो से जीरो पे, मतलब वो रोटेट हो गई। आप यहाँ से चले, यहाँ से पहुँच के वापस उसी पे आ गए, रोटेट हो गए घूम करके। तो रोटेशन पीरियड क्या है, रोटेशन पीरियड का मतलब है फसल चक्र जैसे बोलते हैं, तो वैसे ही यहाँ पर फसल चक्र।
अब फसल चक्र यहाँ पर हम पढ़ेंगे, एक शब्द आएगा फसल चक्र, फिर फसल चक्र में भी बहुत सारे शब्द आएंगे। किस प्रकार का फसल चक्र, तुम्हारा उद्देश्य क्या है, तुम किसी फैक्ट्री के लिए पेड़ लगा रहे हो तो उसके हिसाब से फसल चक्र होगा, तुम किसी उद्योग के लिए या किसी बेसिक ज़रूरत के लिए लगा रहे हो, पेपर इंडस्ट्री के लिए लगा रहे हो, बोफोर्स तोप बनाने के लिए लगा रहे हो, आम पब्लिक के लिए बना लगा रहे हो, तो उसके हिसाब से टिम्बर की रिक्वायरमेंट, क्वालिटी की ज़रूरतें अलग अलग हैं, उस हिसाब से इसका रोटेशन जो टाइम है वो बदलेगा। तो इस हिसाब से हमने रोटेशन के अलग अलग टाइप कर दिए, physical rotation, technical rotation, financial rotation, silvicultural rotation, ऐसे अलग अलग शब्द आएंगे। तो कुल मिला के यहाँ पर हमें जो यूरोप में Forest management या वन प्रबंधन विकसित हुआ, उसमें क्या हुआ कि वनों को मैनेज करने के लिए बहुत सारे छोटे छोटे से शब्द आए। उन शब्दावली को समझना है, जैसे रोटेशन है, इंक्रीमेंट है, इंक्रीमेंट के type, age, age gradation, age class gradation, वो, और इनके आधार पे हमें ये जो जंगल है उसको ये करना है कि मान लो ऐसा एरिया है आपके पास, जैसे कोई पेड़ है आज लगाया और सौ साल बाद कटने पे आता है, उधर से हिटलर ने बोल रखा है बराबर चाहिए, तो जब पूरी की उत्पादन क्षमता एक सी है और आज लगाने पे सौ साल, मतलब रोटेशन प्लांट का सौ है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, इस पूरी जो भी ज़मीन हो उसे सौ हिस्सों में बांट देंगे। या किसी पेड़ का रोटेशन मान लो पचास साल है, तो अपन ने क्या किया, उस पूरे एरिया को पचास हिस्सों में बांट दिया, हर साल एक प्लॉट काट के दे देते हैं, बराबर उत्पादन निकलेगा। ये सिंपल टाइप का है। तो इस टाइप से हम लोगों ने वनों का प्रबंधन किया, लेकिन इसमें भी ऊंच नीच हो जाती है, इसलिए हमने दुनिया भर की बैकग्राउंड की टर्मिनोलॉजी समझने की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ Forest management में हमें क्या करना है, वो एक तो टर्मिनोलॉजी समझनी थी और फिर वो एक्चुअल में कैसे मैनेज करते हैं वो पढ़ना था। इसी को जब यूरोप में ये पूरा ज्ञान विकसित हुआ, उसे किताबी फॉर्म आया, और जब अपने यहाँ लोग वहाँ से खजूर की नॉलेज इधर ले आए, उनने उसी हिसाब से एक बुक लिख दी। वही बुक्सें अपने यहाँ चलती रहीं। और अभी करंट में हम लोग जो एकेडमी में मैन बुक पढ़ते हैं, Forest management by Ram Prakash, वो बिल्कुल उसी तरीके से है। कहने का मतलब ये है कि जो वन प्रबंधन है वो बाय लार्ज जब आप पढ़ेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि जैसे हम लोग यहाँ वनों का संरक्षण नहीं कर रहे हैं, यहाँ तो वनों के काटने की और उनके एक्सप्लॉयटेशन, उनका उपभोग के बारे में पढ़ रहे हैं। ये चीज़ें ऐसी ही चलती रही।
फिर आती है अपनी वन नीति 1988 की second forest policy. Second forest policy तक अपने देश के वन भी फॉरेस्ट प्रोडक्शन के एस्पेक्ट में ही चल रहे थे और ये पूरा का पूरा Forest management के जो हम लोग टॉपिक देखेंगे वो लगभग ऐसे ही चल रहे थे। फॉरेस्ट पॉलिसी बोलती है कि अब हम वनों से उत्पादन नहीं लेंगे, अब हम वन, वनों के संरक्षण की तरफ जाएंगे। एक भाई साहब हैं साउथ से, तमिलनाडु से शायद थे, पॉलिसी आई जैसे कृषि वन की पॉलिसी है 2014 में आ गई, 24 चल रही है, 10 साल में अभी उस पॉलिसी पे कुछ भी नहीं हुआ। किसी की भावना एकदम दुखी हो जाए और वो जा कर के सुप्रीम कोर्ट में बोले माई बाप 10 साल हो गए पॉलिसी आए हुए, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अभी तक कुछ नहीं किया। और अपने सीजीआई जो हैं वो बोले कि यार बात तो ठीक है तुम्हारी, चलो इस पर ही अब हम लोग पॉलिसी पॉलिसी खेलते हैं, और वो गवर्नमेंट के ऊपर कोई डिसीजन दे दें। ऐसा ही हुआ केस 1996 में, एक केस है उसमें, नाम तो मुझे भी नहीं है, मैं नाम नीचे लिख दूंगा उसका। उस केस में शायद यहाँ पर लिखा नहीं है, उन्नीस सौ सत्तर नहीं है, 96 में जजमेंट आ जाता है और वो ये बोल देते हैं कि जो फॉरेस्ट पॉलिसी में बोला गया है उसे आप इम्प्लीमेंट करो और जो वनों का प्रबंधन है वो आप उत्पादन की तरह ना करके आप संरक्षण की तरफ जाइए। तो एक प्रकार से अब गवर्नमेंट फोर्स हो गई वनों के प्रबंधन की जो प्रोसेस है उसे बदलने में। इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें आई थी, जैसे दुनिया भर के बैकग्राउंड में एक्ट आ गए थे। अब वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है, उसका सही से इम्प्लीमेंटेशन करना है तो हमें फॉरेस्ट को कंजर्वेशन की तरफ ही जाना पड़ेगा, क्योंकि वाइल्ड लाइफ के लिए एक पूरा हैबिटेट चाहिए और कंजर्व प्रोडक्शन वाले एंगल पे आते हैं तो हैबिटेट बर्बाद होता है। तो कहीं ना कहीं चीज़ें वापस उधर ही जा ही रही थी। इसने बीच में एक टाइप से बोल सकते हैं कि ताबूत में लास्ट कील ठोकना, वो इसने कम कर दिया। और इस प्रकार से हम लोगों ने वन वनों से जो वन प्रबंधन है उसका जो पहले उत्पादन वाला जो एस्पेक्ट था वो एक तरफ रख गया, अब कंजर्वेशन आ गया। मैं ये सारी चीज़ें डिस्कस क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि हम लोग पुराने तरीके वाली Forest management ही पढ़ेंगे, क्योंकि क्वेश्चन उसी से निकलते हैं।
लेकिन जो आज के टाइम पे जब आप फील्ड में जाओगे, ट्रेनिंग के दौरान आपको जो वन प्रबंधन पढ़ाया जाएगा या समझाया जाएगा, वो किताबी ज्ञान जैसा नहीं होगा। अब अपने पास बवाल ज़्यादा है। पहले केवल इतना बवाल था जिस जंगल से हिटलर भाई साहब ने बोला है हमें हर साल दस ट्रक माल चाहिए, उतना मैनेज करना है। अब अपने पास बवाल क्या है भाई, चलो वनों का प्रबंधन प्रबंधन खेलते हैं। वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट बोल रहा है भाई यहाँ पर हमारा टाइगर प्रोजेक्ट चल रहा है, यहाँ कैरिंग कैपेसिटी इतनी है, हमें इतने पेड़ चाहिए, इतना ये चाहिए, इतना ये चाहिए जिससे टाइगर को मैनेज कर सकें। एलिफेंट के लिए इतना पत्तियाँ चाहिए, मंकी हैं उनके लिए इतना फूड चाहिए, इतने आम के पेड़, इतने जामुन के पेड़ उस जंगल में चाहिए जिससे ये मैनेज हो पाए। एक सिरदर्द हमारे पास इनका है क्योंकि इनकी ज़रूरतों के हिसाब से हमें अपने जंगल में उतने पेड़ पौधे की व्यवस्था करनी है। फिर जॉइंट Forest management वाला गैंग आ गया। आई मीन गैंग बोलना गलत टर्म है, मेरी गलती है। जॉइंट Forest management वाले सभी लोग आ गए। उनका कहना है भाई हमारी आर्थिक स्थिति के हिसाब से देखते हुए, हमारे जो एरिया है देखते हुए, यहाँ पर बीड़ी पत्ते के पेड़ लगना चाहिए, पाँच हज़ार पेड़ लगा दो, उससे हमारी वो चीज़ें चलती रहे। कोई महुआ के फूल बीन रहा है तो उसकी अपनी चीज़ें चल रही हैं। कुल मिला के जॉइंट Forest management कमेटी वाले जो हैं उनके अपने इंटरेस्ट हैं, उनके अपने हित हैं, वाइल्ड लाइफ वालों के अपने हित हैं, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के अपने हित हैं। इन सब के अलावा जंगल है, पेड़ पौधे हैं, वो पूरा फॉरेस्ट इकोसिस्टम है। हमें इन सब के हितों के साथ साथ उस इकोसिस्टम के भी हितों को ध्यान रखना है। इन सब के अलावा मोदी जी बीच में कहीं बोल के आ जाएंगे कि I N D C में हमने ढाई से तीन बिलियन टन कार्बन का सिक्वेस्ट्रेशन करना है। कल कुछ और बोल दिया, परसों कहीं इंटरनेशनल कमिटमेंट करने पड़ते हैं भाई, कर दिया। वो कैसे इम्प्लीमेंट होगी, वो सेंट्रल गवर्नमेंट की कुछ कंप्लायंस है, उन्हें भी फॉलो करना है। पानी की समस्या हो रही है भाई, वाटर शेड का सारा दारमदार वाटर शेड कंजर्वेशन का, पानी के संरक्षण का फॉरेस्ट एरिया में ही करना है। तो अपने पास एरिया कौन कौन से है, water shed conservation, forest ecosystem, vegetation, कोई ऐसे स्पीसीज हो सकते हैं उस एरिया में जो वहीं पे होते हैं, कहीं नहीं है, नेटिव वहीं की है, इंडेमिक स्पीसीज है। इंडेमिक बोलते हैं जो केवल वहीं छोटे एरिया में सिकुड़ी है, कहीं और पाई नहीं जाती है। इंडेमिक स्पीसीज है, उन्हें भी संरक्षण करना है, बकाये के लोगों के भी हित देखने हैं। तो कुल मिला के क्या है, अब आपको वन प्रबंधन ऐसे करना है कि ये जो आठ दस स्टेक होल्डर है इन सबको मैनेज करना है, सबके हित सद जाए। और इन सब के अलावा आपको जंगल से कुछ हद तक टिम्बर भी निकालना है, क्योंकि अगर टिम्बर का उत्पादन बिल्कुल बंद कर दोगे तो मार्केट में जो टिम्बर के रेट है वो ऐसे आसमान छुएंगे कि आपकी एक सैलरी जो है एक मंथ की पूरी टेबल चेयर लेने में चली जाएगी। तो आपको वो चीज़ें भी देखनी है, मतलब आपको जंगल से उत्पादन भी करना है, इन सब के हितों का संरक्षण करना है और जंगल की सस्टेनेबिलिटी भी बनाए रखनी है। ये जो खिचड़ी होती है इसी को अब हम लोग बोलते हैं मॉडर्न तरीके से वन प्रबंधन, और यही आपको डिपार्टमेंट में जाके करना है। ये मैं इतना सारा माथापच्ची बताने समझाने का पर्पज़ ये था कि वन प्रबंधन एकेडमिक तरीके से जो पुराने तरीके से कैसे की जाती थी और प्रैक्टिकल में आजकल क्या हो रहा है। इससे यहाँ पर भी हम लोग जब आगे करेंगे तो यहाँ पर आपको वनों को प्रबंधन करने के लिए उनके छोटे-छोटे एरिया, ब्लॉक, कंपार्टमेंट, सब कंपार्टमेंट में बांटा जाता है। कंपार्टमेंट के फिर दुनिया भर के अलग-अलग नाम होंगे, बड़ी खिचड़ी पकेगी। ये अपनी जो खिचड़ी है उसे एक एक करके समझना है आपको। तो बेसिक एक आपको एक बेसिक चीज़ समझ में आ गई कि वन में स्टेक होल्डर कौन से हैं, local ecosystem, biodiversity, wild life, watershed, tribal जनजाति लाइवलीहुड, कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन, ये सारी चीज़ें हैं। इन सबको ध्यान में रखते हुए हमें वनों को सही तरीके से मैनेज करना और संसाधन भी वहाँ से निकालना है। कम से कम फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जो है उसकी तनख्वाहें तो निकल आए। अब इसके लिए हम लोग प्रबंधन करेंगे तो फिर प्रबंधन कैसे करें, तो हम लोग जैसे कोई भी चीज़ को मैनेज करते हैं तो दो उद्देश्य लेके चलते हैं, दो टाइप से प्लानिंग करते हैं, एक शॉर्ट टर्म में और दूसरी लॉन्ग टर्म में। वैसे ही यहाँ से हम लोग इन सारे माथा पच्ची के बाद जंगल से कुछ पेड़ पौधे, क्योंकि मार्केट की ज़रूरतें हैं, एक ऐसे भी ले लो, टिम्बर अगर छोड़ भी दो तो लघु वन उत्पाद उनका तो जंगल से कलेक्शन होता ही है, तो वो भी इस लेवल पे हो, ऐसा ना हो कि किसी पेड़ के कीमती ज़्यादा थे फल पूरे पूरे फल ले आए वो पेड़ स्पीसीज ही ख़त्म हो जाए। तो लघु वन उत्पादों का कलेक्शन इस टाइप से हो, शॉर्ट और लॉन्ग दोनों ही रणनीति के हिसाब से, जिससे चीज़ें सस्टेनेबल तरीके से चलें और उत्पादन होता रहे। तो उसके लिए हम लोग प्लानिंग करते हैं। ये दो टाइप की है, एक है स्ट्रेटजिक हार्वेस्ट प्लानिंग और दूसरी है टैक्टिकल हार्वेस्ट प्लानिंग। टैक्टिकल जो शॉर्ट टर्म में कैसे हम लोग कहीं से उत्पाद निकालें कि ये सारी चीज़ों के हितों को संरक्षण हो जाए और चीज़ें काम हो जाए अपना। स्ट्रेटजिक रणनीतिक तौर पे लंबे टाइम के हिसाब से।
ये माथा पच्ची अभी यहीं पे छोड़ दो। कुल मिला के अपना पहला मुद्दा है कि Forest management है क्या, उसको समझना। मैं उम्मीद करता हूँ कि उसका जो बेसिक है आपको वो समझ में आ गया कि मैनेजमेंट है क्या, अच्छे से समझ में आ गया होगा। हालांकि आपको ऑब्जेक्टिव एग्जाम निकालना है तो आपको उसका जो डेफिनेशन है Forest management है क्या वो समझना होता है, क्योंकि क्वेश्चन वहीं से आएंगे। ये इतनी लंबी चौड़ी जो गाथा है वो समझने के लिए कोई क्वेश्चन ना निकलने वाला भाई उससे। फिर है हम क्यों कर रहे हैं, उद्देश्य क्या है वन प्रबंधन के, गोल या ऑब्जेक्टिव क्या है, स्कोप क्या है, किन प्रिंसिपल पे हम लोग ये पूरा प्रबंधन कर रहे हैं। जैसा सस्टेनेबल प्रिंसिपल है वो एक बेसिक आधारभूत है जिसको आधार लेके हम पूरा वन प्रबंधन का तरीका कर रहे हैं। तो इसके प्रिंसिपल क्या है, वन प्रबंधन में समस्याएं क्या है, आदि चीज़ें आपको आइडिया हो गया। प्राइवेट फॉरेस्ट और पब्लिक फॉरेस्ट के बीच में क्या डिफरेंस होता है, इतने तक ही हम लोग अपने आज के डिस्कशन को सीमित रखेंगे। तो पहले देखते हैं Forest management क्या है। एक प्रकार से वन विभाग की ज़मीन है, उस पे ज़मीन कौन सी है, फॉरेस्ट की, फॉरेस्ट स्टेट, फॉरेस्ट की एरिया है। इस पे आपकी जो Forestry की जो भी तुम्हारी टेक्नोलॉजी है, जो भी तुम्हारे साइंटिफिक प्रिंसिपल है और जो भी तुम्हारी आर्थिक प्रिंसिपल है, उन सारे ज्ञान का उसी पे इम्प्लीमेंटेशन है। प्रैक्टिकल एप्लीकेशन, प्रैक्टिकल मतलब ये नहीं कि थ्योरी में बस ज्ञान करते रहो, वहाँ पर ज़मीन पे उतारना होता है। प्रैक्टिकल एप्लीकेशन क्या, scientific, technical and economical principle of forest, of Forestry to achieve certain objective. किसी उद्देश्य की प्राप्ति के लिए फॉरेस्ट स्टेट या फॉरेस्ट की ज़मीन पे आपके जो भी साइंटिफिक, टेक्निकल और इकोनॉमिकल जो सिद्धांत है उनको अप्लाई करना, जिससे उस उद्देश्य को प्राप्त किया जा सके। जैसे चीता प्रोजेक्ट है तो वहाँ पर जो भी आपके प्रैक्टिकल, टेक्निकल और इकोनॉमिकल प्रिंसिपल्स है, आर्थिक प्रिंसिपल है, आर्थिक मतलब फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में जो फॉरेस्ट गार्ड है उन्हें मोबाइल दे दिया जाए, बाइक दे दी जाए, घर की व्यवस्था सही से कर दी जाए जिससे वो अच्छे से काम कर पाए और चीज़ प्रोजेक्ट अच्छे से हैंडल हो पाए। कहाँ पर पैसा लगाना चाहिए कहाँ नहीं, वो आर्थिक प्रिंसिपल। टेक्निकल में एनिमल बिहेवियर कैसा है, कैसे भागेगा, कहाँ रोड डालना नहीं डालना, वो टेक्निकल है। तो टेक्निकल, साइंटिफिक और इकोनॉमिकल प्रिंसिपल को फॉरेस्ट एरिया पे लगा देना जिससे उसका बेहतर तरीके से मैनेज कर लिया जाए, यह है अपना Forest management. उदाहरण के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं, अभी देखते हैं।
दूसरा, ये तो अपनी सिंपल सी डेफिनेशन है। एक आते हैं ये लोग, जैसे एफएओ है, ये Forest management को एक लंबी चौड़ी सी डेफिनेशन में करेगा, पढ़ लेना इसका, उसी को घुमा फिरा के दुनिया भर के ये बोलते हैं ना पॉलिटिकली करेक्ट होने की कोशिश करना, तो ये उनकी वो है। क्वेश्चन देखते हैं अपन, क्वेश्चन क्या है? Practical application of scientific economic और जो टेक्निकल और इकोनॉमिक प्रिंसिपल किस पे? फॉरेस्ट पे। उसको क्या बोलेंगे? Forest management, वन प्रबंधन। Which of the following is defined as practical application of, same question है, क्या आ गया अपना? Forest management. Next question, forest management का मतलब क्या है? पहला प्रैक्टिकल एप्लीकेशन ऑफ साइंटिफिक, ये हो गया। Social principle of administration, working of a forest state for specific objective, एक तो फॉरेस्ट पे ये एप्लीकेशन हो गया। दूसरा, अब केवल यही फॉरेस्ट स्टेट पर लगाते हैं तो केवल जंगल ही थोड़ी जुड़ा है उसमें, अदर चीज़ें भी है, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट भी है। अब एडमिनिस्ट्रेशन पे आपको कहीं ना कहीं सामाजिक जो सोशल प्रिंसिपल है वो लगाना पड़ेगा। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जो है उसे भाई रात में तो सोने देना पड़ेगा उसे, ऐसा थोड़ी भाई 24 घंटे के लिए तुम ड्रेस पहन के घूमते ही रहोगे, नहा धोने के लिए बकाया के टाइम के लिए भी टाइम देना पड़ेगा भाई। तो सोशल प्रिंसिपल है एडमिनिस्ट्रेशन के, एडमिनिस्ट्रेशन सही तरीके से मैनेज हो जाए। हम लोगों ने एक टर्म पढ़ा था अर्गोनॉमिक्स, जब हम लोग फॉरेस्ट यूटिलाइजेशन वन उपयोग पढ़ रहे थे तो उसमें अर्गोनॉमिक्स एक टर्म पढ़ा था, वो यहाँ पर आ गया आपका। Working of forest state for specific, आप फॉरेस्ट को मैनेज कर रहे हैं किसी पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव के लिए। जैसे कान्हा नेशनल पार्क का वन प्रबंधन इस हिसाब से किया जाए कि वहाँ कोई एनिमल जिसे संरक्षण करना है वो वहाँ पर आराम से रह सके। किसी नेशनल पार्क को इसलिए इस या किसी फॉरेस्ट एरिया को इसलिए अच्छी तरीके से मैनेज किया जा रहा है कि वहाँ से तेंदूपत्ता का उत्पादन अच्छे से हो सके, वो उद्देश्य अलग-अलग हो सकते हैं। तो इसका आंसर क्या रहेगा? ऑल। दूसरा मुद्दा होता है कि हम लोग Forest management कहाँ कहाँ है, इसके जो भी प्रिंसिपल्स हैं हम पढ़ेंगे कहाँ कहाँ लगा सकते हैं। तीन एरिया होते हैं, एक फॉरेस्ट जो एरिया है उसी पे लगाओ, दूसरा जो डिपार्टमेंट है उस पे लगाओ, तीसरा वो वनों से जो भी उत्पाद लगाओ उसका मार्केट आर्केटिंग जो हो रही है वहाँ पर कुछ लगाओ। ऐसे तीन एरिया एंगल बनते हैं जहाँ पर हम लोग इसके प्रिंसिपल्स को लगा देते हैं, उससे कोई लेना देना अपना है नहीं। मेन मुद्दा है कि वनों का प्रबंधन कर रहे हैं तो किस उद्देश्य से कर रहे हो आप, कोई आपका ऑब्जेक्टिव वगैरह है कुछ या ऐसी खाली पीली है?
तो ऑब्जेक्टिव और गोल्स, कई बार वो ऑब्जेक्टिव पूछते हैं, कई बार गोल्स। रिटन एग्जाम में ये कन्फ्यूजन की दिक्कत होती है, ऑब्जेक्टिव में अपन को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, चाहे कुछ भी पूछ ले, घुमा फिरा के हमें वही बताना होता है। जनरली जो गोल्स होते हैं वो लॉन्ग टर्म के लिए है, sustainable development goals long term के लिए। ऑब्जेक्टिव जैसे थीसिस सिनॉप्सिस वगैरह लिखते हो, ऑब्जेक्टिव क्या आपके, वो शॉर्ट टर्म के लिए है। कुल मिला के चीज़ें वही है। क्या हम वनों का प्रबंधन कर रहे हैं क्यों, आपके उद्देश्य क्या है कि भाई उस एरिया में जो भी लोग हैं, चाहे वो वन्य जीव हों, जनजातीय लोग हों, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हो, दो जो भी आ रहा है उसमें इकोसिस्टम वगैरह, उनकी जो बेसिक रिक्वायरमेंट है उनकी पूर्ति हो सके। अगर फॉरेस्ट वहाँ का कम उत्पादक है तो उसकी उत्पादक क्षमता बढ़ाई जा सके। गवर्नमेंट ने बीच बीच में कोई टारगेट दे देती है तो मैं इतने प्लांटेशन करना है, इतना टन कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन बढ़ाना, तो ऐसे टारगेट है उनकी अचीवमेंट हो सके। वन्य जीव है उन्हें उत्पादन नहीं हो पा रहा, वन्य जीवों के लिए फूड की सप्लाई नहीं हो पा रही, वो मैनेज हो जाए। कम्युनिटी जन भागीदारी, जीएफएम, कम्युनिटी की भागीदारी सुनिश्चित किया जा सके और सारे उत्पादन जो है वो सस्टेनेबल तरीके से हो जाए। ये बेसिक चीज़ें हैं। इसके अलावा ये तो एक सामान्य सी चीज़ है, कुछ और भी उद्देश्य हो सकते हैं। जैसे आपका उद्देश्य है कॉमर्शियल प्रोडक्शन। अब आप कॉमर्शियल की बात करेंगे, फॉर एग्जांपल के लिए हम लोग मान लो स्टार्टिंग में अपने यहाँ पेपर प्रोडक्शन बहुत कम था, ये अखबारी जो कागज़ वगैरह है, एमपी गवर्नमेंट ने नेपा नगर के आसपास का जो फॉरेस्ट एरिया है वो कुछ फैक्ट्री को दे दिया, भाई तुम यहाँ से अपने पेड़ों का और अपनी ज़रूरत के हिसाब से टिम्बर ग्रो कर लो। मजबूरी थी गवर्नमेंट की उस एरिया को उस हिसाब से मैनेज करना, या उन्हें दे, या फिर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की एक विंग बना दी गई, ब्रांच बना दी गई, फॉरेस्ट डेवलपमेंट कॉरपोरेशन, वो उसे मैनेज कर रहे हैं क्योंकि उन्हें एक विशेष एरिया है पेपर उत्पादन के लिए, उसके लिए करना है। हिमालय में उत्तराखंड, पहले यूपी था, यूपी सरकार ने रेजिन के उत्पादन के लिए, रेजिन टैपिंग को प्रमोट करने के लिए उत्तराखंड वाले रीजन में, शिवालिक वाले रीजन में बहुत सारी चीड़ पाइन की प्लांटेशन कर पाती। आप कभी पढ़ेंगे झारखंड है, वहाँ की गवर्नमेंट क्या करती है, जो सिल्क है, रेयॉन, सॉरी सिल्क, रेशम, रेशम कीट पालन, रेशम कीट, रेशम उत्पादन के लिए वहाँ पर उस टाइप की प्लांटेशन करें, मतलब किसी पर्टिकुलर इंडस्ट्री लिंक प्रोडक्शन को प्रमोट करना। केरल वाले हैं रबड़ की प्लांट दे दनादन रबड़ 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 चल रही है उनकी, तो ऐसे अलग अलग जोन में उनकी किसी पर्टिकुलर इंडस्ट्री को प्रमोट करने के लिए प्लांटेशन कर दिया। तो इस टाइप का हो सकता है इंडस्ट्रियल डिमांड के हिसाब से।
ऑब्जेक्टिव वो हो सकता है। अर्बन Forestry दिल्ली है, वहाँ पर वनों का प्रबंधन अर्बन फॉरेस्ट का इसलिए किया जा रहा है कि कैसे भी करके पॉल्यूशन कम किया जाए, सूट वाला पॉल्यूशन है। अर्बन Forestry अगर हम लोग नैनीताल वाले कर रहे हैं तो उन्हें लगता है कि नैनीताल का सौंदर्यीकरण हो जाए, क्योंकि नैनीताल का कंपटीशन चल रहा है इधर मसूरी से और उधर शिमला से, दो और हिल स्टेशन है जो इधर है, नॉर्थ वाले सबसे जल्दी भाग जाते हैं, अदरवाइज चौथा फिर उधर वो अपने जो आ, सिक्किम वाले हैं उन्हें छोड़ ही दो, क्योंकि फिर तो वो पूर्व वाले हैं, लेकिन ये तो सीधे सीधे तीन है, और कश्मीर वाले तो आओ जी। तो यहाँ नैनीताल वालों को इसलिए प्लांटेशन कर रहे कि नैनीताल सुंदर दिखे, टूरिस्ट अट्रैक्ट हो, वहाँ उनके अर्बन फॉरेस्ट को या फॉरेस्ट को प्रबंधन करने की ऑब्जेक्टिव अलग होंगे, स्पेशल ऑब्जेक्टिव है उनके। कहीं पर वेस्ट लैंड मैनेजमेंट है, अरावली पहाड़ियाँ जंगल है, लेकिन वहाँ पर वाटर रिचार्ज की समस्याएं आ रही हैं, उसके लिए कर रहे हैं। कहीं कंपप, तो ऐसे कुछ विशेष ऑब्जेक्टिव भी हो सकते हैं वन प्रबंधन के। क्वेश्चन देख लेते हैं। Objective of objective of forest management can be meet with, one प्रबंधन के जो उद्देश्य हैं उन्हें कैसे प्राप्त किया जा सकता है। पहला ऑब्जेक्ट है scientifically manage forest and adopting sound silvicultural practice. आप साइंटिफिकली जो फॉरेस्ट के प्रबंधन की जो तरीके हैं उन्हें अडॉप्ट करो, अच्छे तरीके साइंटिफिकली तरीके हैं उन्हें अडॉप्ट करो, और वनों को जो अच्छे तरीके हैं उसके हिसाब से वो जो सिल्वीकल्चरल प्रैक्टिकल है, साउंड मीन्स बढ़िया जो है उस टाइप के तरीकों को अप्लाई यूज करते हुए हम लोग वनों का सही तरीके से मैनेज करें। एक तो ये हो गया। Social forestry activity, soil conservation measure through irrigation and fertilizer trans treatment of an area. अब objective of forest management can be met. अब यहाँ पर तो वैसे तो आप यहाँ पर कुछ भी लगा सकते हो, लेकिन चार में से एक ही ऑप्शन लगाना है आपको, तो अपने पास सबसे अच्छा ऑप्शन यही बचता है। Backbone of forest management, आप वन का प्रबंधन कितना भी कर लो, मेन मुद्दा है आज के टाइम पे सस्टेनेबल यील्ड। अगर कोई वन सस्टेनेबल नहीं है तो आप उसका कितना भी उत्पादन लोगे एक टाइम पे वहाँ से ख़त्म हो जाएगा, और ख़त्म होगा सुप्रीम कोर्ट बोलेगा हमने तुमसे क्या बोली थी कि वनों को प्रोडक्शन लेना बंद कर दो, प्रोटेक्शन करना है, तो घुमा फिरा के वहीं आ जाएंगे। तो अपना मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, बैकबोन क्या है, सस्टेनेबल यील्ड। यही अपने Forest management की अब रीढ़ है। बैकबोन मतलब रीढ़ की हड्डी है, रीढ़ है। Principle of forest management are based on, one प्रबंधन है वो किन प्रिंसिपल्स पे आधारभूत हो। वन के प्रबंधन के बहुत सारे आधारभूत सिद्धांत हो सकते हैं। पहले जब उत्पादन मुख्य था उस टाइम पे दो सिद्धांत हुए। पहला, वनों से जहाँ वन गड़बड़ हो सकते हैं वहाँ से हम लोग सस्टेनेबल यील्ड लें। आप ऐसे समझ सकते हो कि अगर आपके पास बहुत बड़ा एरिया है ज़मीन का, आप खेती बाड़ी उससे कर रहे हैं, तो ऐसे एरिया जहाँ पर आपकी किसी भी फॉल्टी एग्रीकल्चर प्रैक्टिस उस एरिया को बर्बाद कर सकती है, तो आप ये चाहते हो कि उस एरिया से हमें ज़्यादा उत्पादन ना मिले, चलेगा, बस सस्टेनेबल हो, तो वहाँ पर बिना छेड़े आप वहाँ से सस्टेनेबल यील्ड लेते रहेंगे। दूसरा, सस्टेनेबल उत्पादन। दूसरा, ऐसे एरिया जहाँ पर आप कोई भी नई चीज़ लगाएँ, अप्लाई करें, उसकी उत्पादक क्षमता पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, उससे बोलेंगे यहाँ पर हम लोग प्रोग्रेसिव यील्ड उत्पादन करना चाहिए हमें। तो प्रोग्रेसिव यील्ड और सस्टेनेबल यील्ड दो टर्म है, आगे आके हम लोग इन्हें डिस्कस करेंगे। सस्टेनेबल यील्ड और प्रोग्रेसिव यील्ड को आप ऐसे समझ सकते हो कि आपके अकाउंट में बापू एक तारीख को दस हज़ार डाल देते हैं। आप ये चाहते हो कि भाई हमें ऐसा ना हो कि कभी आठ डाल रहा है, कभी छः डाल रहा है, कभी बीस डाल रहा है, ऐसा ना हो, एक तारीख को दस मतलब दस डाल दो, हम पूरा महीने का बजट अपना उसी हिसाब से हैंडल करते रहेंगे। तो ऐसे आपका वो पूरा उसी से चलेगा, लेकिन दस ही चाहिए, वो सस्टेनेबल। दूसरा तरीका हो सकता है आपका पड़ोसी को वो बापू से बोला देखो जैसे जैसे शेयर मार्केट ऊपर जा रहा है आप हमारा थोड़ा बढ़ाते जाओ, आपने जनवरी में दस डाला था, आपको नहीं लगता कि महंगाई बढ़ गई है, दिनों दिन महंगाई बढ़ रही है, थोड़ा कम से कम अब ग्यारह तो कर ही दो। तो मतलब वो धीरे धीरे अपना अमाउंट बढ़ाते हैं, वो प्रोग्रेस करते हैं, प्रोग्रेसिव यील्ड उत्पादन उस ज़मीन को अच्छे से मैनेज करते जाओ, उसमें इनपुट बढ़ाते जाओ जिससे वो ज़मीन ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन देती रहे, वो उसे बोलते हैं प्रोग्रेसिव यील्ड। आगे डिटेल में देख लेंगे उसे। तो ये बेसिक उद्देश्य थे सस्टेनेबल यील्ड और प्रोग्रेसिव यील्ड पुराने टाइम पर वनों को प्रबंधन करने के। आज के टाइम पे हम लोग सस्टेनेबल और प्रोग्रेसिव यील्ड को तो लेके ही चलते हैं, इसके साथ अपने पास दुनिया भर के और उद्देश्य भी है। सामाजिक भलाई, वन्य जीवों का संरक्षण हो जाए, लोगों की भागीदारी, वो भी एक उद्देश्य है, जन भागीदारी, पीपल्स पार्टिसिपेशन जेएफएम के थ्रू, वुमेन एम्पावरमेंट, गरीबी हटाओ, ये सारे अब इसके उद्देश्य में ही आ जाते हैं। Principle of forest management are based on, किस आधार पे है?
अब ऐसे केस का दुनिया भर के उद्देश्य हैं, लेकिन मेन मुद्दा ये है कि वनों का प्रबंधन किया जाता है उसकी नीति के आधार पर, पॉलिसी के आधार पर। पॉलिसी इन सबको आधार को लेके चला है और इनका सोर्स क्या है कि वनों का किस उद्देश्य पे करना है, तो वह अपनी फॉरेस्ट पॉलिसी और जो स्टेट फॉरेस्ट पॉलिसी, नेशनल और स्टेट, इन फॉरेस्ट पॉलिसी ने जो बोला है उसी के आधार पर हम कर रहे हैं। और इन पॉलिसी ने क्या बोला, वही सारी चीज़ें जो अभी अपन बोल रहा है, sustainable yield, progressive yield, people's participation, ये सारे उद्देश्य वहाँ चल रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने यही चीज़ है, प्रिंसिपल ऑफ Forest management क्या होते हैं, यहाँ पर सीधा लिख दिया कि देखो फॉरेस्ट पॉलिसी के आधार पर इसमें ये दो चीज़ें चल रही हैं, sustainable principle of sustainable yield और प्रिंसिपल ऑफ प्रोग्रेसिव यील्ड, दो आधार चल रहे हैं फॉरेस्ट पॉलिसी में। इसके अलावा भी कुछ और प्रिंसिपल हो जाते हैं कि लोकल कम्युनिटी का पार्टिसिपेशन करना, बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन करना है, लॉ रेगुलेशन जो भी आ रहा है नया नया उनको कंप्लाई करना, ये और भी प्रिंसिपल है, लेकिन अपन को मेनली प्रिंसिपल और सस्टेनेबल यील्ड और प्रोग्रेसिव यील्ड ये अपनी पॉलिसी के हिसाब से चल रहा है और पॉलिसी मेनली सस्टेनेबल यील्ड पे फोकस कर रही है, क्योंकि फॉरेस्ट एरिया जनरली ऐसे एरिया में है जो डिग्रेडेड है, तो वहाँ प्रोग्रेसिव यील्ड एक लेवल से ज़्यादा कर नहीं पा रहा है, तो हम लोग घुमा फिरा के सस्टेनेबल सस्टेनेबल खेल रहे हैं। Peculiarities of forest management, basic चीज़ें हो गई। अब आप देखो वन प्रबंधन की समस्याएं क्या है। पहली समस्या है कि वन प्लेन एरिया में कहीं बचा नहीं है, वन बचे हैं पहाड़ी एरिया में, हिमालय में, सतपुड़ा के घने जंगलों में। तो ये एरिया एक तो बहुत दूरस्थ क्षेत्रों में है, एरिया की उत्पादक क्षमता कम है, डिपार्टमेंट को वहाँ ले जाना, उस एरिया में मूव करना आसान काम नहीं होता है, नक्सल इफेक्ट वो सारी चीज़ें भी है यहाँ। वनों के ऊपर बायोटिक प्रेशर बहुत ज़्यादा है, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को बजट नहीं मिल रहा है, ऊपर से ये माना जाता है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तुम्हारे वनों से निकलता ही क्या है जो तुम्हें हम इतना पैसा दे बजट में, मतलब फॉरेस्ट की लो प्रोडक्टिविटी, उत्पादन क्षमता कम होना। ये बहुत बड़ा आरोप लगाया जाता है अपने वनों पे कि हमारे वनों की उत्पादक क्षमता कम है, इसकी वजह से हमें उन पर इतना ज़्यादा बजट खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। देखो भाई, होता क्या है, उत्पादक क्षमता, हम लोग जंगल से ऑक्सीजन निकल रहा है, पेड़ है ऑक्सीजन निकाल रहा है, ऑक्सीजन को हम लोग वैसे तो मेजर नहीं रहे कि पेड़ बोल रहा है हमने चार सिलेंडर ऑक्सीजन निकाली है, डेढ़ डेढ़ सौ सिलेंडर के छः सौ रुपये में दे के जाओ, ऐसा तो चल नहीं रहा है। तो पेड़ जो बेनिफिट्स हैं फॉरेस्ट से, टेंजिबल और इनटेंजिबल, तो जितने भी इनटेंजिबल बेनिफिट्स हैं, सॉइल वाटर कंजर्वेशन, उन्हें तो कभी काउंट किया ही नहीं जाता है, काउंट किया जाता है टेंजिबल को। और टेंजिबल के साथ भी दिक्कत ये है कि उसमें भी मोस्ट ऑफ फॉरेस्ट रिसोर्सेज की कोई कैलकुलेशन नहीं है। जैसे तेंदू पत्ता कितना बीना गया, कहाँ गया, किसी को पता नहीं। महुआ के बीजों का क्या क्या कहाँ पर गया, किसी के पास कोई कैलकुलेशन नहीं। तो इनका कहीं कोई कैलकुलेशन इकोसिस्टम में आते नहीं, तो ये कभी काउंटिंग में नहीं होते हैं। मेनली काउंटिंग होती है वैल्यूएबल टिम्बर की, जैसे टीक है, साल है, चंदन है। अंग्रेज आए और वैल्यूएबल स्पीसीज काट ले गए तो जंगल में वैसे ही कम स्पीसीज बची हैं, उसमें आप जब बची नहीं है तो उत्पादन कहाँ से होगा? उससे इनरिचमेंट प्लांटेशन करने की ज़रूरत है, तभी हम लोग उसकी वैल्यू बढ़ा पाएंगे। इसलिए इनरिचमेंट प्लांटेशन का कॉन्सेप्ट बहुत चल रहा है कि हम जिससे फॉरेस्ट की वैल्यू बढ़ा पाएँ और डिपार्टमेंट और ऊपर हायर ऑफिशियल को बता पाएँ कि यहाँ के वन ज़्यादा उत्पादक हैं, ये इतने उत्पादक हैं कि ये हमारी सैलरी निकाल सकते हैं, उल्टा तुम्हारी भी सैलरी निकाल दें। तो फिर ऊपर जो है फाइनेंस मिनिस्ट्री में जो बैठे लोग हैं उन्हें समझ में आता है कि अच्छा वन यहाँ ठीक चल रहा है, एक काम करो इनको फंड दो सही से। तो लो प्रोडक्टिविटी का, लो प्रोडक्टिविटी एक मुद्दा अपने यहाँ यूरोप से भी कंपेयर करने का होता है। बोला यूरोप में तो पर हेक्टर में इतने हज़ार रुपए का टिम्बर निकलता है, तुम्हारे यहाँ तो सैकड़े में निकलता है। भाई यूरोप में एक ही स्पीसीज है, जो भी नाटो ग्रुप है, कौन सब के सब कोल्ड वाले हैं, सब में कॉनिफर्स होता है, सब के सब पेड़ काट लेते हैं। हमारे यहाँ कॉनिफर्स जैसा कुछ होगा नहीं, टीक का पेड़ एक यहाँ होगा, दूसरा दो किलोमीटर होगा, बीच में हज़ारों स्पीसीज घुसी होंगी। तो हमारे यहाँ मिक्स डाइवर्सिटी है, यूरोप जैसे कॉन्सेप्ट पे हम लोग नहीं जा पाते हैं। तो लो प्रोडक्टिविटी का इशू है। तो हमारी एक दिक्कत ये भी है, लो प्रोडक्टिविटी है। फॉरेस्ट के साथ दिक्कत ये भी है कि उसमें अगर कहीं इन्वेस्टमेंट किया जाए तो वो ऐसा नहीं है पाँच दस साल बाद निकल आए, जब पेड़ कटाई पे आएगा तभी वो निकल पाएगा। तो इन्वेस्टमेंट करने के बाद उसका रिटर्न आने में बहुत टाइम लगता है, इसलिए कोई हिम्मत नहीं करता है। शेयर मार्केट में आप आज पैसा लगाओ कल निकाल लो, यहाँ पर ऐसा नहीं है, एक बार प्लांटेशन लग गई तो लग गई, बीच में ऐसा नहीं कि आधा काट सकते, ऊपर से बकरी खा जाए, क्लाइमेटिक के इशू, वो दुनिया भर के बवाल। तो ये समस्या है यहाँ पर। एग्जॉटिक स्पीसीज, बाहर की स्पीसीज आ रही हैं, धीरे धीरे अपने लोकल स्पीसीज को चेंज कर रही हैं। Climate change, yield regulation process more complicated. यहाँ पर आपको वनों के प्रबंधन में जो उत्पादन ले रहा है वो इतना आसान नहीं है। अभी आगे की जब टॉपिक आएंगे यील्ड रेगुलेशन समझ में आ जाएगा कितनी कॉम्प्लेक्स है। फिर इन्वेस्टमेंट प्राइवेट सेक्टर करता नहीं है, जो भी कर रहा है आजकल कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के थ्रू कर दे, अदरवाइज करता नहीं है। लीगल हर्डल, जंगल पे दस दस लोग अपना दावा ठोक देते हैं, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की प्रॉपर्टी है वो तो दावा ठोके उससे पहले जेएफएम वाले आते हैं, बोलते हैं हमारे माई बाप की ज़मीन है, अभी हमारे नाम पट्टा कर दो इसके।
पहले उन्हें दस साल जीएफएम के अंडर दिया, फिर वो वन अधिकार अधिनियम की तलवार निकाल के उस ज़मीन को ले लेते हैं। रिजल्ट ये होता है कि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जीएफएम कमेटी को प्रमोट करने की इच्छा नहीं करता, क्योंकि उन्हें ये डर रहता है कि अगले पाँच साल दस साल बाद पॉलिटिक्स चेंज होगी, कोई सेंटर में बैठेगा और वो बोलेगा जो तुम्हारे जिस पे तुम खे, खेती कर रहे थे वो ज़मीन तुम्हारी है और ये ज़मीन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के हाथ से निकल जाएगी, तो डिपार्टमेंट उसे प्रमोट नहीं करता। ये दिक्कत है जीएफएम की। फाइनेंस, बजट, सारी मुद्दे हैं। वे टू ओवरकम दीज, इन समस्याओं का सॉल्व करने का तरीका क्या है? पहला, ऐसे रिमोट एरिया में पहुंचना मुश्किल है, तो एक काम करो, रोड वगैरह की व्यवस्थाएं कर लो, इलेक्ट्रिसिटी की व्यवस्था कर लो, टेलीफोन कम्युनिकेशन वाले सिस्टम सही से हो जाए तो कम से कम वहाँ से वो चीज़ें हो जाएं। दूसरा, वन कम उत्पादक है, उस व्यू को चेंज करने की ज़रूरत है, एनरिचमेंट प्लांटेशन कर दो, वो चीज़ों से कुछ हद तो पहला तो हम लोग फॉरेस्ट से रिलेटेड जो है उनको देख लें। तीसरा, वनों के साथ एक दिक्कतें और आ रही हैं क्लाइमेट चेंज की वजह से, दुनिया भर के कभी टिड्डियों ने अटैक कर दिया, कभी किसी ने, तो हमें कुछ रिमोट सेंसिंग वगैरह को यूज करते हुए कुछ मॉडलिंग की ज़रूरत है, मॉडल्स की ज़रूरत है, एआई वगैरह को यूज करते हुए, जैसे डिजीज मॉडलिंग है, इकोसिस्टम मॉडलिंग है, इस टाइप की चीज़ों को करें, पेस्ट इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेज, जिससे बीमारियों को कंट्रोल किया जा सके। क्योंकि हम लोग यहाँ पर बोल रहे थे पेड़ लगाएंगे दस साल बाद काटेंगे, जो हिटलर वाला कॉन्सेप्ट चल रहा था। हिटलर ने बोला भाई हमारे बीस ट्रक, बोला माई बाप क्या करें, इस साल आग लग गई उधर, तो ऐसा काम ना हो यार। तो हिटलर सबको तोप पे खड़ा, वो तो हो नहीं सकता, तो ये भी दिक्कत है। अवैध रूप से कोई काट ले गया तो फॉरेस्ट सर्टिफिकेशन की दिक्कतें हैं, वो ना हो तो वो चीज़ें भी यहाँ चल रही हैं। तो अवैध कटाई को रोकने के लिए फॉरेस्ट सर्टिफिकेशन। अवैध कटाई कैसे, हिटलर ने बोला भाई तुमने बीस की जगह अठारह ही दिए, दो कहाँ है? बोला माई बाप रात में फ्रेंच वाले आए थे, अवैध रूप से काट के लेके चले गए, क्या करें। तो ऐसा ना हो अवैध कटाई वाला, उसके लिए forest certification. Forest climatically resilient करने की ज़रूरत है, जिससे क्लाइमेट का जो प्रभाव पड़ रहा है वो ना हो। इसके लिए क्या इम्प्रूव वैरायटी की इनरिचमेंट प्लांटेशन करो, जहाँ फॉरेस्ट रीजनरेशन नहीं हो रहा आर्टिफिशियली करो, मतलब बहुत सारी चीज़ों को करने की ज़रूरत है। जीएफएम को भी प्रमोट करो लेकिन सही तरीके से, वो भी दिक्कत है। यहाँ पर सभी की तरफ से दिक्कत है। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में भी करप्शन हो जाता है, तो उसके लिए जन भागीदारी भी ज़रूरी है। बायोटिक प्रेशर के लिए हम कितने भी जानवरों को उसमें ना छोड़ा जाए, उनकी कैरिंग कैपेसिटी, मिट्टी की कैरिंग कैपेसिटी, उस एरिया की कैरिंग कैपेसिटी के हिसाब से ही छोड़ा जाए। सिस्टम में ट्रांसपेरेंसी ले आओ, प्राइवेट सेक्टर का इन्वेस्टमेंट उसमें करो, कनेक्टिविटी बढ़ाओ। मान लो इसमें इस टाइप से हो के जैसे सोशल कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी का फंड लग सके उसमें, मान लीजिए हमारे पास ज़्यादा पैसा आ जाता और मैं ये बोलता हूँ कि भाई हम लोग जंगल की नॉलेज ही तो आप सबको बेच बेच के अपना पेट पाल रहे हैं। कल हम भाई सौ करोड़ कमा रहे हैं, अब भाई हम बोल रहे हैं कि एक काम करो जंगल से ही आया हम लोग बीस करोड़ जंगल में ही लगा, एक इंटरप्राइज की तरह है। तो उसे एज ए ग्रीन इन्वेस्टमेंट ऐसा कुछ व्यवस्था की जाए कि वहाँ पर हम लोग फंडिंग कर सकें और वो एक बिजनेस की तरह है, एक आ, एक कॉमर्शियल बिजनेस नहीं, जैसे धार्मिक संस्थाएं करती इस मॉडल पर काम कर सके। एनिमल को जैसे गोद ले लेते हैं, ऐसे जंगल गोद लेना कुछ सिस्टम आ जाए जो हम लोग बेहतर कर सकें उन्हें, तो वो चीज़ है। ग्रामीण अंचल में अगर हम लोग अल्टरनेट इकोनॉमी प्रमोट कर दें तो वो अवैध कटाई वगैरह ना करें, उधर से काम। यहाँ के कुछ चीज़ें हैं जो आप बेसिक समझ सकते हो और कुछ चीज़ों को हम लोग आगे फॉरेस्ट प्रोटेक्शन में वैसे ही डिस्कस कर लेंगे। अब एक मुद्दा और आता है पब्लिक फॉरेस्ट और प्राइवेट फॉरेस्ट का। फॉरेस्ट जनरली पब्लिक है अपने यहाँ, 96% फॉरेस्ट अपने पब्लिक हैं जो सरकारी आधिपत्य के अंदर है। एक है कोई प्राइवेट फॉरेस्ट कर रहा है, मान लो मैंने अपने खेत में पेड़ लगा दिए, वो मेरा प्राइवेट है। यहाँ सरकार जो मैनेज करती है उसमें और आम आदमी की में क्या है, सरकार लगाएगी तो उसका पूरा बही खाता होगा, बोलेगा हमें ये करना है, क्लाइमेट चेंज करना है, कार्बन करना है, कबूतर की घोंसले हैं उनकी भी संरक्षण करना है, मंकी के लिए, एलिफेंट के लिए, उनके प्राइवेट वाला कुछ नहीं सोचता है। इनने पेड़ लगाया, बोला आज लगाया, बोला बीस साल के रोटेशन पे, बीस साल बाद ही कटेंगे, पहले नहीं कट सकते। ये बोलेगा जिस साल मार्केट, बोला शेयर मार्केट हमारा बढ़ गया, बोला काट लो। तो प्राइवेट वाले को कोई फर्क नहीं पड़ता। इधर पब्लिक में जीएफएम वाले भी बोल रहे हैं, वाइल्ड लाइफ वाले भी बोल रहे हैं, सोशल Forestry वाले भी बोल रहे हैं। यहाँ पर सिंगल पर्सन है, उसके अपने जिसमें हित है वही से काम करता है। तो ना इसे क्लाइमेट चेंज से लेना देना, ना जीएफएम या सोशल Forestry से, उसकी खुद की ओनरशिप है। जब मार्केट में अच्छे रेट मिल रहा है तभी काट के बेच देता है। इसे टेंजिबल इंटेंजिबल बेनिफिट से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन गवर्नमेंट को लेना देना है, इसलिए गवर्नमेंट का इनके में फ़र्क पड़ जाएगा। बस पढ़ लेना बेसिक आइडिया। लास्ट में इस डिस्कशन में ये जो ट्रेडिशनल तरीके से जो Forestry पढ़ाई जाती है ना, कि Forest management है क्या, फिर वही जो टर्मिनोलॉजी बताई थी, फिर उसके यील्ड रेगुलेशन वाले मेथड जो पुराना तरीका था, उन सब के लिए अपने यहाँ देश में एक ही बुक है, Forest management by Ram Prakash, जो आज के सेंस में हम लोग पढ़ते हैं, क्योंकि इससे फिर पुरानी बुक्स पढ़नी पड़ती हैं, कोई 1860 में लिखी है, कोई 1890 में, कोई 1906 के आसपास की, वो पुरानी बुक्स ही हैं सभी की सभी। आजकल हम लोग यही पढ़ते हैं एकेडमिक्स में, एक ही बुक है मेनली।
और ये लिखी है राम प्रकाश ने। क्वेश्चन ये पूछा गया था कि बुक जो है Forest management है, आईबीडीए देहरादून का पब्लिकेशन है, उसने ये पब्लिश की है। इस बुक को किसने लिखा है? इन्हें तो ईयर लिख दी है, एक्चुअली 2006 ये बुक तो लिखी गई है, ज़्यादातर मोस्ट ऑफ Forestry की बुक्स 80-90 के दशक में लिखी गई हैं, बस उनके रीप्रिंट होते आ रहे हैं, क्योंकि ये 2006 बोल रहा है। ये बुक जो है 84 या 86 की तो मैंने खुद ही पढ़ी है इसे, सेम बुक है, बस रीप्रिंट है, वो 2006 का होगा, इनने 2006 पूछ लिया। पूछा यह था कि बुक का ऑथर कौन है, तो राम प्रकाश। यहाँ पर मिला के हम लोग वन प्रबंधन की एक बेसिक आइडिया आपको आ गया। अब हम लोग पढ़ेंगे एक एक करके, उसमें आने वाली जो टर्मिनोलॉजी है उसे देखेंगे। एक बार टर्मिनोलॉजी और ये काम हो गया, अपना मैनेजमेंट का ऑलमोस्ट काम खत्म हो गया।